जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, रात 3 बजे काली माता के इस 6 मंत्र का जाप करने से 2 दिन में ही आपको सिद्धि मिल जाएगी माता काली की। एक बार आप मेरे कहने से करके देखो, आप खुद देखोगे इन मंत्रों का चमत्कार। जी हाँ भक्तों, जितने भी काली माता के भक्त हैं उन सभी भक्तों के लिए मैं माता काली के 6 ऐसे मंत्र लेकर आई हूँ, जिन मंत्रों को आप जाप करके माँ काली की सिद्धि मात्र 2 दिन में ही प्राप्त कर सकते हो। समझ रहे हो? जब हम किसी देवी या देवता की सिद्धि साधना करते हैं तो हमें उसमें समय लग जाता है करने में। जैसे कोई 41 दिन की करता है तो कोई 21 दिन की करता है, कोई 108 दिन की करता है, तो काफ़ी समय लग जाता है हमें सिद्धि को प्राप्त करने में। ठीक है, तो अब समय को आप करो ख़त्म, क्योंकि मंत्र जो मैं ऐसे देने जा रही हूँ वो तब जाप किए जाते हैं जब हमें काली माता की सिद्धि को प्राप्त करना हो। और सिद्धि प्राप्त करनी है आप लोगों को तो 6 मंत्र बताऊंगी। अब इन 6 मंत्रों में से जो भी आपको आसान मंत्र लगे, जो आपको अच्छा लगे कि हाँ हम इस मंत्र को जप सकते हैं पूरी लगन के साथ और ये हमें अच्छे से याद भी हो जाएगा, तो आप इन 6 मंत्रों में से एक मंत्र को चूज़ करके माँ काली का सिद्धि को प्राप्त कर सकते हैं, माँ काली की कृपा को भी साथ के साथ प्राप्त कर सकते हैं। मात्र 2 दिन आपको इस मंत्र का जाप करना पड़ेगा, ज़्यादा दिन करने की ज़रूरत ही नहीं है। जिस दिन से आप शुरू करेंगे, एक तो उस दिन आपको करना है और उसके दूसरे दिन रात्रि 3 बजे करना है। ये जो मंत्र है, इस मंत्र का जाप रात्रि 3 बजे ही किया जाता है। मतलब कहने का यह है, जब हमें सिद्धि प्राप्त करनी हो तो हम पूजा पाठ के दौरान इन मंत्रों का जाप समय में करते हैं। ठीक है, अगर हम अपनी पूजा पाठ के समय इन मंत्रों को जपते हैं तो वो भी अच्छी बात है, लेकिन रात्रि 3 बजे अगर आप इस मंत्र को जपेंगे तो आपको 2 दिन में ही माता काली की सिद्धि मिल जाएगी। और जब आपको सिद्धि मिल जाएगी तो आपको कैसे पता चलेगा कि हमें सिद्धि मिल चुकी है, वो भी मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊंगी। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताऊंगी, पर बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी। अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो काली माता के 6 ऐसे मंत्र बताऊंगी जिन मंत्र का चमत्कार आपको स्वयं 2 दिन के अंदर अंदर दिखेगा। और 6 ऐसे मंत्र होंगे जो आपको आसान मंत्र लगे, जिसको आप जप सको अच्छे तरीके से।
तो आप इसमें से छः में से एक उसी मंत्र को चूज़ करना। और इसमें कुछ बीज मंत्र हैं और कुछ गुरु के दिए हुए मंत्र हैं, दोनों ही मंत्र हैं। लेकिन एक बात आप ध्यान रखना, पहले मैं आपको मंत्र बता देती हूँ, फिर उसके बाद बताऊँगी दो दिन में आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है। पहला मंत्र है ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। ठीक है, पहला ये बीज मंत्र है जो काली माता का, जो रात्रि तीन बजे के समय आपको जपना होगा। दूसरा है ओम नमो नमो महाकाली, दोनों हाथ बजावे ताली, जा बैठी पीपल की डाली, तेरा बचन न जाए खाली, शमशान में विराजने वाली काली महाकाली, दुहाई तुझे कामरू कामाख्या की, दुहाई तुझे महादेव गोरा पार्वती की। ठीक है, ये मंत्र दूसरा है जो गुरु का दिया हुआ है। तीसरा मंत्र है ओम नमो नमो काली महाकाली, दोनों हाथ बजाए ताली, इंद्र की बेटी ब्रह्मा की साली, पीती भर भर रक्त की प्याली, तेरा बचन न जाए खाली, दुहाई तुझे गो, गुरु गोरखनाथ की, दुहाई तुझे कामरू देश कामाख्या की। ठीक है, ये तीन मंत्र मैंने आपको बता दिए हैं। इनमें से एक तो बीज है और दो है मेरे गुरु के दिए हुए। अब चौथा मंत्र सुनो जो कि बीज मंत्र बता रही हूँ। ओम काली महाकाली काली के परमेश्वरी सर्व आनंद करे देवी नारायणी नमोस्तुते। ये चौथा मंत्र है जिस मंत्र का आपको रात्रि तीन बजे ही जाप करना पड़ेगा। पांचवा मंत्र है ओम क्रीन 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 काली के क्रीन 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 नमः। ये बीज मंत्र है जो कि शमशान काली का है। ठीक है, अब लास्ट मंत्र बता रही हूँ। ओम क्रीन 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 कामाख्या क्रीन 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 नमः। ये छह ऐसे मंत्र बताए हैं मैंने आप लोगों को। इन मंत्र का यदि आप रात्रि तीन बजे करीब के समय जाप करते हैं, वो भी इकतालीस बार या फिर एक सौ आठ बार, तो आपको केवल मात्र दो दिन में ही माँ काली की शक्ति प्राप्त हो जाती है। मतलब शक्ति के साथ आपको सिद्धि भी प्राप्त होगी और सिद्धि के साथ आपको महाकाली की कृपा भी प्राप्त होगी। इसमें आपको कोई भी कठिनाई नहीं है। छः ऐसे ऐसे मंत्र बता दिए हैं जो आज तक आपको जल्दी से किसी ने बताए भी नहीं होंगे और इन मंत्र को आपको सिद्ध करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डायरेक्ट ही आपको इनका जाप करना है और माता काली की सिद्धियों को प्राप्त करना है। ठीक है, तो मैंने जब माँ काली की सिद्धि को प्राप्त किया था तो कंटिन्यू मैंने इस मंत्र को पाँच दिन जपा था, समझ रहे, पाँच दिन, वो भी रात के तीन बजे करीब।
और मैंने अपनी नींद वींद सब खो दी थी, क्योंकि मुझे शक्ति को सिद्ध करना था, माँ काली को सिद्धि को प्राप्त करना था, तो मुझे अपनी नींद खोनी पड़ी थी थोड़े समय के लिए। लेकिन मुझे पाँच दिन में ही माता काली की सिद्धि प्राप्त हो गई थी। अब जैसे ही समझ लो आपको सिद्धि प्राप्त होगी तो माँ काली आपको स्वयं अपने रूप में दिखने लग जाएगी सपने के माध्यम में। कोई भी रूप नहीं दिखेगा काली माता का आपको। जो रूप आप सामने स्क्रीन पे देख रहे हैं, मूर्ति रूप या फिर तस्वीर रूप, वही रूप में माता दिखेगी। या फिर मान लो आपके घर में माता काली जिस रूप में विराजमान होगी, चाहे आपने अपने घर में मूर्ति रख रखी है माता काली की, चाहे फिर फ़ोटो रख रखी हो, तो जो मूर्ति में माता का रूप है आपके घर में, वही रूप में माँ काली आपको दिखने लग जाएगी। उसी दिन से जब आपको इस मंत्रों के ज़रिए से माता काली सिद्धि प्राप्त हो जाएगी। तो ये छः ऐसे मंत्र हैं जिन मंत्रों के ज़रिए से हमें माता काली की सिद्धि को प्राप्त करना चाहिए। और देखिए, नॉर्मल तो हम वैसे भी पूजा पाठ में माताओं के मंत्र का जाप करते ही रहते हैं, लेकिन इन इन चीज़ों का हमें फ़ायदा भी तो उठाना चाहिए। फ़ायदा इस चीज़ का कि हमें माता की सिद्धि को प्राप्त करना चाहिए इन मंत्रों के ज़रिए से। इसमें आपकी कोई मेहनत नहीं है, बस छोटी सी मेहनत ये है कि आपको तीन बजे ही उठकर इस मंत्र का जाप करना पड़ेगा, ठीक है। तीन बजे करेक्ट, बल्कि तीन बजने में जैसे बीस मिनट हो तब आप उठ जाएं और अपने मुंह हाथ धो लें अच्छे से साबुन से। मुंह हाथ धो के सीधा आपको क्या करना है, अपने धरती के स्थान पे जो आपका फर्श है, ज़मीन है, वहाँ पे आपको कुछ साफ़ सुथरा सा कपड़ा बिछा लेना है, कोई चद्दर वद्दर हो उसको बिछा के सीधा अपने दोनों हाथों को मोड़ के माता का ध्यान करते हुए आप इस मंत्र को केवल 21 बार बोलेंगे। वो आपकी श्रद्धा है, अगर आप इकतालीस बार बोलना चाहते हैं, ज़्यादा जपना चाहते हैं या फिर 108 बार बोलना चाहते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है, उसमें मैं नहीं कुछ कह सकती। लेकिन मात्र इन मंत्रों को 21 बार तो आप लोगों को जपना ही चाहिए। और जिस दिन से आप इसकी शुरुआत करेंगे, आप उस दिन भी रात्रि तीन बजे करेंगे और उसके दूसरे दिन भी रात्रि तीन बजे ही इस मंत्र का जाप करेंगे। और मंत्र जाप करने के बाद आराम से आप बैठे उठे कुछ भी कर सकते हैं, दोबारा सो भी सकते हैं। लेकिन दो दिन आपको कब करने हैं, जैसे कि नवरात्रे आ रहे हैं, चैत नवरात्रे। चैत नवरात्रों में आपको दो दिन, जैसे शुरुआत जिस दिन चैत नवरात्रों की होगी उस दिन और उसके दूसरे दिन, या फिर लास्ट में जब ख़त्म होने वाले होंगे नवरात्रे, तब आप दो दिन लगा के इन मंत्रों का जाप करें और माता काली की सिद्धि को आसानी से प्राप्त करें। आपको खुद चमत्कार अपनी आंखों से दिखने लगेगा। चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अगर कुछ पूछना है कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें।